ग्यानवाबी परिस्वर में व्यावस जी के तहखाने में पूझा पाठ को लेकर दाखिली आचिका पर एहम सुनवाई होनी है वार्नसी कोर्ट व्यावस जी के नाती शालेंदर पाठकी आचिका पर सुनवाई करेगा शालेंद्र पाठक नहीं अपनी आचिका में कहा है कि व्यावशी के तहखाने में 1993 के बाद से पूजा पाथ बंध है उससे दुबारा से शुरू कराया जाए वहीं ग्यान वापी पर बने हुए वशुखाने में मिलेशिवलिंग को लेकर हिंदो पक्ष्टे सुप्लिम पोर्ट में आचिका दाखिल की है इसमें मांग की गई है कि पूरे वशुखाने का एसाई से साइन्टिफिक सड़ बे करवाया जाए साथी परिसुर में बचे हुए आठ तहखानों को भी खोला जाए क्यान वापी के कोने कोने में मंदर के सबूत वजू खाने से शिवलिंग दे रहा गवाही ग्यानवापी परिसर में मंदर के अवशेश मिलने और एसाई के सर्वे रिपोर्ट में हिंदू पक्ष के दावे पर मोहर लगने के बाद अब हिंदू पक्ष ग्यानवापी परिसर में पूजा करने की मांग पर अड़ा हुआ है वरणसी कोर्ट में आज ग्यानवापी परिसर में व्यास जी के तहकाने में नियमित दर्शन पूजन के अधिकार वाली याजिका पर सुनवाई होगी व्यास जी के नाति शैलेंद्र पाठक ने कोर्ट में एक याजिका दाखिल की है जिसमें कहा गया है कि तहकाने में 1993 से बंद पूजापाट को पोनेह आरंभ करवाय जाए इस बीच ग्यानवापी परिशर की परिक्रमा को लेकर जोतिश पिठाधीश्वर शंकराचारी स्वामी अविमुक्तेश और अनंद और जिलाप्रशासन आमने सामने आ गया है सोमवार को शंकराचारी अविमुक्तेश और अनंद को ज्यानवापी क्षेतर की परिक्रमा करने से पुलिस ने रोक दिया उन्होंने सोमवार को दोपहर तीन बजे मूल काशिव विश्वनात की परिक्रमा करने का एलान किया था जिसके बाद उनके मट से निकलते ही उन्हें रोग दिया गया पुलिस का कहना है कि शंकराईचारी के पास परिक्रमा करने से रोका गया है लेकिन शंकराईचारी परिक्रमा करने की मांग पर अड़े हुए हैं एकी तरीका था हमारे पास की बाउंडरी के बाहर बाहर जा करके परिक्रमा कर लें और प्रणाम कर लें हमारे यहां वो भी पूजा है और यह नया नहीं है यह पहले से ही जब से वहाँ पर कपजा करने की कोशिश की गई है तब से ही हमारे पूरवज करते चले आ रहे हैं मु सोचा कि इसी रूप में चारों तरफ बाउंडरी के बाहर बाहर चल करके बगवान का नाम ले करके और प्रणाम करेंगे और चले आएंगे इतनी सी बात है तो उसके लिए भी रोक लगाई वही ज्यानवापी को लेकर ASI की जो रिपोर्ट सामनी आई है उसमें ज्यानवापी को बड़ा हिंदू मंदिर बता गया है इसमें 32 एहम हिंदू स्थलों का जिक्र है साथ इस शिवलिंग के साथ नंदी गणेश की मूर्तियां भी मिली है इस रिपोर्ट के बाद अब सुप्रीम कोर्ट में ज्यानवापी परिसर में मौजूद वजू खाने में शिवलिंग के साइटिफिक सर्वे का आदेश देने वाली याचिका दाखिल की गई है इस मामल सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की है साथे साथ हमने मांग किये कि जो सील्ड एरिया है वहाँ पे एस आई को उसके फीचर से स्टेडी करने के लिए पूरी छूट दी जाए उसको एक्सकेवेशन करने की जाज़त दी जाए और बिना शिवलिंगम को डैमेज के हुए उसकी स सर्विक्षंड के दौरान भी ये बात उभर के सामने आ रही थी कि वहाँ पर टोटल दस ऐसे तैखाने हैं जो मौजूद हैं उन दस तैखानों में से दो ही तैखाने जो हैं वो खुले हुए एक एज़ाजी के कबजे में और दूसरा व्यास परिवार का तैखाना है उसके परिसर में वजू खाना सुप्रिम कोट के आदेश के बाद संग्रक्षित है यानि वहाँ सील बंदी की गई है वहां हिंदू पक्षकार आदि विश्योषर का श्रिवलेंग होने का दावा कर रहे हैं जबके मुस्लिम पक्ष इसे फववारा बताता है यही वज़ा है कि अ बजू खाने का भी एसा इसे सर्वे करवाना चाहता है